Hello friend, welcome back my channel. तो फ्रेंड यहाँ पे हम राउंड नेक में डिजाइनर नेक बनाना बताएंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे जो है फ्रेंड नेक की लेंथ साढ़े नौ इंच लेते हुए राउंड शेप में कट कर लिया है। अब यहाँ पे मेन फैब्रिक के ऊपर रख दिया है अच्छे से और यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए इस तरीके से हमें कमर की पट्टी पे सिलाई कर लेना है। इसके बाद इसे हमें पलट देना है। पलटने के बाद लाइनिंग के कॉर्नर पे हमें एक सिलाई लगा लेनी है। इससे अच्छे से ये सेट हो जाएगा फ्रेंड और सिलाई खुलने की चांसेस भी नहीं रहती है। अब इसके बाद जो है फ्रेंड फिर से हमें उल्टा करते हुए ना इस तरीके से पिन अप कर लेंगे नेक पे और करने के बाद जो है फ्रेंड नेक पे हमें स्टिच कर लेने हैं। तो गाइस अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अगर आप इसी तरीके से नई नई डिज़ाइन सीखना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो वो आप देख पाएँ। और वीडियो को पसंद आने पे लाइक ज़रूर किया करें, शेयर किया करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ताकि वो भी नई नई डिज़ाइन बनाना सीख सके फ्रेंड। अभी यहाँ पे मैंने पलट दिया, इसे सीधा कर दिया, चारों तरफ स्टिच लगा लिया है फ्रेंड। इसके बाद हमें इसे डबल फोल्ड करते हुए रख लेने हैं और रखने के बाद जो है फ्रेंड चौक से मैं इस तरीके से मार्क कर लूँगी। मार्क मैं इसलिए कर रही हूँ फ्रेंड क्योंकि इसके ऊपर मैं यहाँ पे लेस से डिजाइन करूँगी, देख सकते हो आप। तो दूसरी तरफ भी हमें इसी तरीके से टैप करते हुए ना मार्क जो है फ्रेंड हमारी ये इस तरीके से मार्क हो जाएगा। अब इसी मार्क के ऊपर हमें इस पर डार्क कर लेनी है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से दोनों तरफ हमारी इक्वल बिल्कुल डिजाइन जो है फ्रेंड शेप में आ जाएगी, देख सकते हो आप। अब इसके बाद जो है फ्रेंड इसके ऊपर मैं लेस अटैच करूंगी।
तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो है फ्रेंड मैंने लेस इस तरीके से अटैच कर दी है, जिस तरीके से मैंने मार्क करी थी, देख सकते हो आप। अब यहाँ पे दूसरी तरफ भी हमें लेस अटैच कर देनी है। तो यहाँ पे पहले मैं इसकी कटिंग कर ले रही हूँ। कटिंग करने के बाद यहाँ पे मैंने दूसरी तरफ भी अटैच कर दी है। अब यहाँ पे बैक साइड की प्लेटें हमें डाल लेनी है, देख सकते हो आप। इसकी लेंथ जो है फ्रेंड चार इंच लेंथ है और बिल्कुल शोल्डर के सेंटर में हमें प्लेटें डाल लेनी है। अब यहाँ पे कमर की पट्टी पे भी इस तरीके से लेस अटैच कर दी है मैंने, इसे डबल फोल्ड करते हुए रख दिया है, देख सकते हो आप। इस तरीके से हमें डबल फोल्ड करते हुए इसे साइड में रख देना है। अब इसके बाद जो है फ्रेंड जो इस पर मैं फ्लावर बनाऊंगी उसके लिए मैंने यहाँ पे इसकी लेंथ जो है फ्रेंड आठ इंच ली है और इसकी जो चौड़ाई है वो चार इंच है। अब मैंने इसे डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर ली है। अब इसे पलट लेने हैं, देख सकते हो आप। पलटने के बाद सुई धागा ले लिया है मैंने और सुई धागे से ना इसके कॉर्नर पे जिस तरीके से जिधर से हमने सिलाई करी थी फैन मशीन से उधर से ही हमें इसे सुई धागे से स्टिच कर लेने हैं, देख सकते हो आप। बड़े बड़े टाके लगा लें कुछ इस तरीके से। और पूरे में स्टिच करने के बाद जो है फ्रेंड इसके गांठे को धागे को पूरा खींच ले। खींचने के बाद ना जो हमारी खुली भाग है उसे बिल्कुल दोनों को बराबर में रखते हुए मशीन से स्टिच कर लेंगे ताकि ये खुलेगी नहीं। मशीन से अगर आप स्टिच करोगे तो फिनिशिंग भी अच्छी आएगी और खुलेगी भी नहीं फ्रेंड, देख सकते हो आप। साइड में हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए मैं यहाँ पे सिलाई जो है फ्रेंड कंप्लीट कर ले रही हूँ। अब मैंने सुई धागे से इसे अच्छे से खींचते हुए फिर से हमें दो से तीन बार सिलाई को अच्छे से लॉक करते हुए टाके लगा लेनी है, देख सकते हो आप। तो ये खूबसूरत सी हमारी फ्लावर बन के रेडी हो गई है फ्रेंड। अभी इस तरीके से अच्छे से सुई धागे से दो से तीन बार टाके मैंने लगा लिए हैं। अभी यहाँ पे इसके बाद जो मैं यहाँ पे डिज़ाइन करूँगी फ्रेंड, उसके लिए यहाँ पे रेड कलर की मैंने फैब्रिक ले ली है, क्योंकि जो लेस है फ्रेंड वो भी रेड कलर की है, तो इसलिए रेड कलर की यहाँ पे मैं लटकन बनाऊंगी। देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से मैंने चार चार इंच लंबी चौड़ी ले ली थी, लंबाई और चौड़ाई चार चार इंच, और तीन मैंने यहाँ पे छोटे में लटकन छोटे में जो है फ्रेंड डोरी मैंने कट कर लिया है। एक तो बड़ी साइज़ की है और दो छोटी साइज़ की है, देख सकते हो आप। और यहाँ पे तीनों मैंने जो लटकन है फ्रेंड वो बना ली है। अब यहाँ पे उल्टे के साइड इस तरीके से रखते हुए ना दो से तीन बार स्टिच कर लेने हैं ताकि ये खुले ना। अगर आप मशीन से स्टिच करोगे ना तो खुलेगी नहीं।
तो अब यहाँ पे मैंने स्टिच करने के बाद जो है फ्रेंड सेंटर पे इसके रख देने हैं और सेंटर पे रखने के बाद अच्छे से ना यहाँ पे सिलाई लगा लेने हैं मशीन से। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक बड़े साइज की बटन ली हूँ फ्रेंड, स्टोन वाली बटन है, उसे भी मैं यहाँ पे टक करूँगी। देख सकते हो आप, मैंने मशीन से पहले सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे सुई धागे से ना ये जो हमारी स्टोन है फ्रेंड इसे टक कर दूँगी। ये हमारी बटन वाली स्टोन है फ्रेंड, जो कि मैंने इसके सेंटर में अटैच करी है, जिससे कि फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो ये हमारी खूबसूरत सी ब्लाउज की डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गई है फ्रेंड। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर से बताएं। तो चलिए अब इसके साथ ही फ्रेंड देख लेते हैं बाजू की डिज़ाइन। तो कुछ इस तरीके से हमारी ये डिज़ाइनर ब्लाउज जो है फ्रेंड गला हमारी रेडी हो गई है, देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे बाजू ले लिया है फ्रेंड, और यहाँ पे मेन फैब्रिक के ऊपर हमें लाइनिंग के फैब्रिक को रख देना है। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए ना इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। फिर से हमें इसे पलटते हुए इस तरीके से कॉर्नर पे सिलाई लगा लेनी है। इसे अंदर फोल्ड कर इसे अच्छे से चारों तरफ स्टिच कर लेने हैं। स्टिच करने के बाद यहाँ पे मैं लेस अटैच कर ले रही हूँ। जो सिंपल हम बाजू स्टिच करते हैं फ्रेंड उसी तरीके से कर लेने हैं। इसके बाद इसे डबल फोल्ड करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है कट कर लेना है और कट करने के बाद सेंटर पे मार्क कर लेना है और इस तरीके से चौक से हमें मार्क कर लेना है ताकि जो हम डिज़ाइन क्रिएट करें वो बिल्कुल सेंटर पे हो फ्रेंड। देख सकते हो आप इस तरीके से मैंने कर दी हुई है। अब इसके बाद मैंने बुकरम ले लिया है और कुछ इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे मैं इस तरीके से मार्क कर ले रही हूँ, देख सकते हो आप। अब इसके बाद हाफ इंच का नीचे से मार्जिन लेते हुए ना कट कर लेंगे फ्रेंड, देख सकते हो कुछ इस तरीके से। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ना जितना डीप रखना चाहते हो, छोटा रखना चाहते हो रख सकते हो, पर ये मैक्सिमम अच्छी मतलब ये जितना चौड़ाई इसकी और जितनी लेंथ है वो अच्छी है बिल्कुल। अब यहाँ पे मैंने हाफ इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक ली थी फ्रेंड, इसे फोल्ड करते हुए स्टिच कर लिया है और इसके सेंटर में बिल्कुल मैंने यहाँ पे रख दी हुई है, पिन से सेट कर ली है। और इसके बाद हमें जो हमारी बुकरम की कॉर्नर है फ्रेंड बिल्कुल कॉर्नर पे स्टिच कर लेने हैं, देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से।
चारों जो कॉर्नर है फ्रेंड, कॉर्नर की खास करके ध्यान रखें, कॉर्नर पे अच्छे से सिलाई लगाएं ताकि जब हम इसे पलटे फ्रेंड तो फिनिशिंग अच्छी आए। और चारों कॉर्नर पे हमें इस तरीके से कट लगा लेने हैं, देख सकते हो आप। अब इसके बाद इसे अंदर हमें फोल्ड कर देना है फ्रेंड। कुछ इस तरीके से मैं इसे अंदर फोल्ड कर दे रही हूँ। और इसमें या तो आप तुरपाई कर लें या फिर मशीन से सिलाई लगा लें। अब इसके बाद दो मैंने यहाँ पे दो तीन तीन इंच की लंबाई और चौड़ाई में फैब्रिक ले ली और इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे हमें दो पीस रेडी कर लेनी है, देख सकते हो आप। और इसके बाद इसे के अंदर हमें सेट कर देने हैं फ्रेंड, देख सकते हो कुछ इस तरीके से। इसके अंदर सेट करते हुए यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद चाहे तो आप इस पर स्टोन वाली बटन अटैच कर सकते हो फ्रेंड, या फिर मोती अटैच कर सकते हो। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे तो यहाँ पे हमारी ये खूबसूरत सी बाजू की भी डिजाइन बन के कंप्लीट हो गई है फ्रेंड। बस इसके सेंटर पे हमें मोती टक करने हैं। तो मैंने यहाँ पे गोल्डन साइज गोल्डन कलर की मोती ली है फ्रेंड। इसके ऊपर यहाँ पे मैं इसे टक कर दूंगी। आप चाहे तो जैसा आप चाहे फ्रेंड बटन भी यूज करना चाहते हो तो वो भी अटैच कर सकते हो। Please like share subscribe.